ओके फाइनली दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे एप्लीकेशन इंस्टेंट लोन्स एप्लीकेशन के बारे में जिसमें कि आपको यहाँ पर 1000 रुपये से लेकर 50,000 रुपये से अधिक भी आप यहाँ पर लोन्स के लिए अप्लाई कर पाएंगे। कैसे आपको यहाँ पर लोन्स के लिए अप्लाई करना चाहिए, क्या डॉक्यूमेंट्स होंगे, क्या एलिजिबिलिटी होगी। अगर डॉक्यूमेंट्स की अगर हम बात करें दोस्तों, आपके पास addhaar card और पैन कार्ड आपके पास होनी चाहिए, फिर भी आप यहाँ पर लोन्स के लिए अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन जानेंगे कौन सा एप्लीकेशन से हमें लोन्स मिलेगी। दोस्तों यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ दूंगा, मुझे यहाँ पर 1000 रुपये की लिमिट मिली है, तो कैसे मिली है सारी चीज़ें वीडियो के अंदर मैंने कवर किया है। तो इस वीडियो को कंप्लीटली शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए, तभी यहाँ पर लोन्स के लिए अप्लाई कीजिएगा। अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो बिल्कुल भी आपको यहाँ पर समझ में नहीं आने वाला है और कॉमेंट्स पे कॉमेंट आप किए जाएंगे। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को कंप्लीटली देख लीजिए, तभी आप यहाँ पर लोन्स के लिए अप्लाई कीजिएगा। तो दोस्तों मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं टेक्निकल चैनल में आपका स्वागत करता हूं। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आने पे वीडियो को करिएगा लाइक, हमारे चैनल पे पहली बार आए तो करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के लिए नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
की स्क्रीन पे, और मैं आपको बताऊंगा कैसे मुझे यहाँ पर 1000 रुपये की लिमिट मिली है लोन्स के लिए, कैसे हम यहाँ पर पर्सनल लोन्स लेंगे, किस तरह का एलिजिबिलिटी होगी, क्या डॉक्यूमेंटेशन करना होगा। तो दोस्तों कंप्लीट इस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद ही लोन्स के लिए अप्लाई कीजिएगा। कौन से एप्लीकेशन से हमें लोन्स मिली है, सारे चीज़ें वीडियो के अंदर मैंने कवर किया है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को कंप्लीटली देखने के बाद ही लोन्स के लिए अप्लाई कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को आगे शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर के अंदर चलना है और एक एप्लीकेशन यहाँ से सिंपली आपको डाउनलोड करना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं MudraKwik instant loans app, जो कि ये Anand property finance limited company है और यहाँ पर लोन्स आपको ऑफर कर रही है। दोस्तों मैंने ऑलरेडी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया है। तो दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पर ओपन करना है। जैसे आप दोस्तों ओपन करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। लेकिन उससे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 24/7 आपकी यहाँ पर हेल्प करती है इंस्टेंट लोन्स लेने में। और रेटिंग की बात करूँ 3.0 की रेटिंग है। और रिव्यू की बात करूँ तो देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे रिव्यू के साथ साथ आपको यहाँ पर बैड रिव्यू भी मिलेंगे देखने के लिए। लेकिन दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे एप्लीकेशन को ओपन करके कि किस तरह का इंटरफेस मिलेगा। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर MudraKwik का कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं एनालिसिस होगी, कैलकुलेटिंग होगी अपने फ़ोन डिवाइस का, और अपने जितने सारे आपके मोबाइल SMS होंगे वो सारे चीज़ ट्रैकिंग होगी। उसके जरिए से आपका यहाँ पर CIBIL score और यहाँ पर आपकी टोटल बैलेंस, बैंक बैलेंस आपका टोटल यहाँ पर ट्रैक कर लिया जाता है। और सिर्फ addhaar card और पैन कार्ड के जरिए से आपको यहाँ पर लोन्स ऑफर करती है। तो यहाँ पर किस तरह कोई बैंक स्टेटमेंट आपको देने की जरूरत नहीं है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा सारा यहाँ पर यूनियन बैंक का यहाँ पर दिया हुआ है, सारे चीज़ें ऑटोमेटिक ये डिटेक्ट कर लेता है। तो मुझे यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट वगैरह मुझे कुछ भी नहीं देना है, ना ही किसी तरह कोई इनकम प्रूफ देना है। तो दोस्तों यहाँ पर लोन्स के लिए अप्लाई अगर आप करना चाहते हैं तो सिंपली आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता दूं, यहाँ पर देख सकते हैं अप्लाई फॉर लोन्स के ऊपर आप जैसे आप क्लिक करते हैं तो दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो मुझे यहाँ पर 1000 रुपये की लिमिट मिली है, जैसा कि आप इंटरफेस देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है।
और लोन डिटेल्स की अगर हम बात करें तो दोस्तों आपको लोन अमाउंट कुछ इस तरह का मिलेगा 1000 रुपये और प्रोसेसिंग फ़ी आपको यहाँ पर 50 रुपये आपको देने पड़ेंगे। और Interest रेट की बात करूँ तो आपको 50 रुपये अलग से। तो दोस्तों यहाँ पर नेट अमाउंट आपको यहाँ पर क्रेडिट होंगे 900 रुपये। तो दोस्तों अगर हम बात करें repayment डिटेल्स की तो आपको यहाँ पर 10 दिनों के लिए लोन्स मिलेगा और पर डे आपको 100 रुपये आपको पर डे यहाँ पर रिपेमेंट्स करना होगा इंस्टॉलमेंट के ऊपर, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको लोन एग्रीमेंट पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर चेकआउट करना होगा I agree के ऊपर। उसके बाद दोस्तों अप्लाई कर देना है। फिर आपके अकाउंट में आधे घंटे या फिर 1 घंटे के अंदर में आपका लोन अप्रूव हो जाता है और अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र भी हो जाता है। तो फिलहाल मैं आपको यहाँ पर डेमो बता रहा था किस तरह से आप यहाँ पर लोन्स के लिए अप्लाई कर पाएंगे। मुझे यहाँ पर देख सकते हैं 1000 रुपये की मुझे लिमिट मिली है। अगर आप लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो addhaar card और पैन कार्ड के जरिए से loan apply कर पाएंगे। आपको किसी तरह कोई बैंक स्टेटमेंट और ना ही किसी तरह कोई इनकम प्रूफ देने की जरूरत है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करते जाइएगा, क्योंकि लोन्स और फाइनेंस से रिलेटेड मैं आपके लिए वीडियो लाते रहता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, तब तक के लिए good bye and take care.